लास्ट वाले एपिसोड में आप लोगों ने देखा फ्रैंकलिन चला जाता है हेल लॉर्ड की टीम में और हेल लॉर्ड की टीम ज्वाइन कर लेता है, लेकिन हेल लॉर्ड उस पर विश्वास नहीं करते हैं। विश्वास दिलाने के लिए फ्रैंकलिन को लड़ना पड़ता है सुपरमैन से और उस दौरान जो है फ्रैंकलिन सुपरमैन को मार देता है और ये देखकर जो है हेल लॉर्ड को विश्वास हो जाता है फ्रैंकलिन पर और फ्रैंकलिन को भेज देता है हेवन में ताकि वो सुपरमैन को वहाँ पर फेंका सके। उसके बाद हेल लॉर्ड फ्रैंकलिन से पूछता है हेवन बेस के बारे में, लेकिन फ्रैंकलिन मना कर देता है कि उसको हेवन बेस के बारे में कुछ नहीं पता। अब देखते हैं आगे क्या होने वाला है इस एपिसोड में। गाइस, तुम्हारे भाई ने फ्रैंकलिन ने मतलब कि एक नया पोर्टल बनाया है हेवन बेस के लिए। ये हेवन बेस के लिए एक नकली पोर्टल है जिसे दिखाकर मैं जो है हेल लॉर्ड को बेवकूफ़ बनाऊंगा और शायद इसमें मैं कामयाब भी हो जाऊं। और ऐसा हो गया तो शायद जो हेल लॉर्ड है मुझे कुछ ना कुछ शक्तियाँ तो दे ही देंगे और शायद मैं फिर से लूसीफर को ज़िंदा कर पाऊँगा उन शक्तियों से। देखते हैं इस प्लान में कितना दम है, कि ये प्लान सक्सेसफुल होगा ये इस बात पर निर्भर करेगा कि आपने इस वीडियो पर कितने LIKE किए हैं। तो जल्दी जाइए और वीडियो को LIKE करिए और अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को SUBSCRIBE भी कर दीजिएगा। तो यार यहाँ पर प्लान तो कुछ ठीक ही लग रहा है मुझे, अभी तो देखना पड़ेगा यार ये कितना सक्सेसफुल होने वाला है। लेकिन ये क्या, मेरे मोबाइल पर कॉल आ रहा है, एक बार चेक कर लेता हूँ आखिरकार किसका कॉल आ रहा है यार। आखिर कौन मुझे परेशान कर रहा है, इतना बढ़िया प्लान बनाया है, कहीं मैं इस प्लान के बारे में भूल ना जाऊं। ऐसा होता रहता है मेरे साथ हर बार, जब भी मेरे पास कोई फ़ोन आता है मैं भूल जाता हूँ प्लान के बारे में। चलो यार काफ़ी ज़्यादा वक्त हो गया है, कॉल कट ना जाए। अरे ये तो हेवन आर्मी का कॉल है। हेलो, क्या हो गया हेवन में? और यहाँ पर कुछ नहीं हुआ, बस तुम यहाँ पर आओ, तुमसे कुछ ज़रूरी बात करनी है हमें, तुम जल्दी से जल्दी हो सके उतना जल्दी आओ। अरे ऐसा क्या हो गया? पता नहीं यार, उन लोगों ने अर्जेंट में बुलाया है मुझे और कॉल भी कट कर दिया। अभी तो यार वहाँ जाकर ही पता चलेगा आखिरकार क्या हादसा हो गया है हेवन के अंदर। वैसे भी यार हमने हेवन को काफ़ी ज़्यादा एडवांस कर दिया है पहले से, आप लोगों ने देखा ही होगा वीडियोस में। पहले हमारा हेवन नॉर्मल था, लेकिन अब थोड़ा एडवांस टाइप में हो चुका है और इसमें और भी ज़्यादा काम अभी चल रहे हैं, जिसके बाद में ये काफ़ी ज़्यादा सुंदर लगने वाला है अपना हेवन। और यार अपना लूसीफर भी तो अभी भी मरा हुआ है, उसको ज़िंदा करने के लिए ही मैं हेल लॉर्ड की टीम ज्वाइन किया हूँ। देखते हैं क्या मैं हेल लॉर्ड को ज़िंदा भी कर पाऊँगा। कुछ समझ में नहीं आ रहा यार क्या करना चाहिए। वैसे भी मैं हेल लॉर्ड की टीम में तो जा ही चुका हूँ और एक नकली प्लान भी बना लिया है, जिस प्लान में बस मुझे हेल लॉर्ड को फंसाना है, बहलाना है और फुसलाना है। चलो यार मैं पहुँच चुका हूँ हेवन में और बात करता हूँ हेवन आर्मी के बंदों से। तो यार क्यों बुलाया है मुझे, जल्दी बताओ। और यार तुम ठीक तो हो ना, तुम्हें ज्वाइनिंग तो हो गई ना तुम्हारी हेल लॉर्ड की टीम में? अरे यार बस ये पूछने के लिए फ़ोन किया था क्या? हाँ मेरी ज्वाइनिंग हो चुकी है हेल लॉर्ड की टीम में। और कुछ स्पेशल है क्या? अरे यहाँ पर हमें कुछ खतरनाक बात पता चली है। हेवन लॉर्ड ने हमें बताया है कि जो हेल लॉर्ड के पास कोई सीक्रेट बेस है, उस बेस में वो नए नए एक्सपेरिमेंट करता है और नए नए शैतान बनाता है, राक्षस बनाता है। अगर उसका पता चल जाएगा हमें तो हम हेल लॉर्ड से इजीली जीत जाएंगे। अच्छा ऐसा है क्या? अभी तक तो उसने मुझे ऐसी किसी चीज़ के बारे में नहीं बताया है। सुकुना क्या तुमने उसने बताया है ऐसे बेस के बारे में?
नहीं, मुझे भी इसके बारे में कुछ नहीं पता है। बस मैंने एक बार सुना था सर्बियन डांसिंग लेडी और डेविल क्वीन के मुंह से ये बात। इससे ज़्यादा मुझको जो है हेल बेस के बारे में कुछ भी नहीं पता है। अगर तुम पता कर सकते हो तो पता कर लेना, क्योंकि जो है हेल लॉर्ड इसके बारे में हर किसी को नहीं बताता है। वो अपने बहुत ही ज़्यादा करीबी खास को ही ये चीज़ बताता है। तो तुमको बस उसका खास बनना है, बस ये काम करना है।
चलो यार अभी उसके हेल बेस के बारे में भी अपने को जानकारी निकलवानी है, लेकिन उससे पहले अपने को अपने प्लान पर फोकस करना होगा, क्योंकि अपने को सबसे पहले लूसीफर को ज़िंदा करना है। अपना मेन मोटिव तो लूसीफर को ज़िंदा करना ही है, क्योंकि लूसीफर एक बार ज़िंदा हो गया तो हमारी टीम की शक्तियाँ वापस से पहले से ज़्यादा हो जाएगी। और यार लूसीफर का ज़िंदा करना इतना भी आसान नहीं है, क्योंकि उसी की नाड़ हमें लानी होगी कैसे भी करके, और वो सिर्फ हेल लॉर्ड ही वो शक्तियाँ जानते हैं, और नहीं तो वो नाइट किंग। नाइट किंग तो अब यहाँ पर है नहीं, और हेल लॉर्ड है, और हेल लॉर्ड को बेवकूफ़ बनाना उतना आसान नहीं है। हेल लॉर्ड मैंने पता कर लिया है आखिरकार हेल बेस कहाँ पर है, मतलब heaven base, sorry sorry heaven base.
हो हो हो, तुम तो बड़े जल्दी काम करते हो फ्रैंकलिन। तो मुझे उस जगह पर ले चलो जहाँ पर हेवन बेस है।
नहीं नहीं, मैं आपको वहाँ पर नहीं ले जा सकता, क्योंकि वो एक पोर्टल है और वो केवल और केवल कुछ सेकंडों के लिए ही खुलता है। पहले हम टाइमिंग का अनुमान लगा लेंगे, उसके बाद ही आप हमारे साथ चलना। एक काम करो, आप सर्बियन डांसिंग लेडी को भेज दो मेरे साथ, क्या पता हम दोनों जाकर जल्दी से टाइमिंग का पता लगा दें, क्योंकि वहाँ पर कुछ सेकंड के लिए ही वो पोर्टल खुलता है और ये भी नहीं पता हमें कि वो कितने सेकंड के लिए खुलता है वो पोर्टल। एक बार हम वहाँ पर जाएंगे तो हमको पता चल जाएगा। जब हम ये सारी कैलकुलेशन कर लेंगे तब हम आपको बताएंगे हेल लॉर्ड कि वहाँ पर कितना टाइम लगता है और कितने टाइम पर वो पोर्टल खुलता है और कितने बजे पर वो पोर्टल खुलता है।
हा हा हा, बात तो वैसे तुम्हारी सही है। वैसे भी मेरे पास इतना खाली टाइम नहीं है कि मैं वहाँ पर पोर्टल खुलने का इंतज़ार करूँ। एक काम करो, तुम सर्बियन डांसिंग लेडी को ही ले जाओ। ये लो, अब तो सर्बियन डांसिंग लेडी आ भी गई है। तो सुन लिया ना सर्बियन डांसिंग लेडी तुमने, तुम्हें फ्रैंकलिन के साथ उसके पीछे पीछे जाना है और हेवन बेस का पोर्टल खुलने का समय पता लगाना है। और याद रखे, तुम्हें हेवन में नहीं जाना है, क्योंकि वरना तुम वहाँ मारे जाओगे।
अभी तो फ़िलहाल मुझे हेल लॉर्ड ने कोई पावर नहीं दी है यार। मुझे तो उम्मीद थी कि हेल लॉर्ड हेवन बेस का पता बताने पर कोई पावर देगा, लेकिन कोई नहीं, बाद में भी तो दे सकता है वो पावर। अभी मुझे पता लगाना है सर्बियन डांसिंग लेडी को क्या इस बारे में कुछ पता है हेल बेस के बारे में। अगर पता होगा तो उसे पीट पीट कर उगलवा लूँगा मैं वो बातें। वो भी मेरे पीछे पीछे आ ही रही है, बस उसको भी आज पता कर लेंगे। ये लो, मैं पहुंच गया अपने बनाए हुए नकली है, हेवन बेस पोर्टल पर। तो यहाँ पर सर्बियन डांसिंग लेडी का आने का इंतज़ार करता हूँ। ये लो, सर्बियन डांसिंग लेडी भी आ चुकी है। तो सर्बियन डांसिंग लेडी यही है हेवन पोर्टल। वैसे तुम्हें हेल बेस के बारे में कुछ पता है क्या? <laughs> मुझे हेल बेस के बारे में सब कुछ पता है, लेकिन मैं तुम्हें कभी नहीं बताऊंगी। तुमने ज़रूर हेल लॉर्ड का विश्वास जीत लिया होगा, लेकिन मेरा नहीं जीत पाओगे। <laughs> तुम्हारा विश्वास जीत कर मैं करूँगा भी क्या? मैं हेल लॉर्ड का विश्वास पात्र बनना चाहता हूँ, तो मुझे किसी से डरने की ज़रूरत नहीं है। तो तुम जल्दी से मुझे हेल बेस का पता बता दो, वरना मैं तुम्हें ज़िंदा नहीं छोड़ूंगा। तुम्हारी मौत बहुत ही ज़्यादा करीब है। <laughs> तुम तुम मारोगे मुझे? अरे ये बात मैं हेल लॉर्ड को ज़रूर से बता के रहूँगी। अगर मुझे कुछ भी होता है तो हेल लॉर्ड तुम्हें ज़िंदा नहीं छोड़ेगा, क्योंकि उसे पता है कि मैं तुम्हारे साथ गई थी। उसके बारे में भी मैं सोच लूँगा, उसकी फ़िक्र तुम्हें करने की ज़रूरत नहीं है। वैसे भी लगता है ये मारी जा चुकी है। अभी बस मुझको इस बारे में खबर देनी होगी हेल लॉर्ड को, लेकिन मुझे ये समझ में नहीं आता कि हेल लॉर्ड को मैं आखिरकार क्या बताऊंगा। आखिरकार जो है वो मुझे पूछेगा कि सर्बियन डांसिंग लेडी के साथ आखिर हुआ तो हुआ क्या, लेकिन मेरे पास इसका अभी के लिए तो कोई जवाब ही नहीं है। उसके बारे में मैं बाद में सोचूंगा, पहले यहाँ पर कुछ चेक कर लेता हूँ। देखते हैं सर्बियन डांसिंग लेडी अभी ज़िंदा भी बची है या मारी जा चुकी है।
तुम्हें लगता है तुम इतनी आसानी से मुझे मार दोगे? ये तुम्हारी भ्रांति है फ्रैंकलिन। अब तुम ज़िंदा नहीं बचने वाले, जहाँ पर भी दिखोगे मार ही खाओगे अब फ्रैंकलिन तुम। और ये बात तो मैं हेल लॉर्ड को बता कर रहूँगी, चाहे ज़िंदा रहूँ ना रहूँ, मरने के बाद भी मैं तुम्हारी आत्मा को शांति देने के लिए ज़रूर आऊँगी, ताकि हेल लॉर्ड को ये बात बता सकूँ और फिर हेल लॉर्ड तुम्हें ख़त्म कर सके। <laughs> वैसे तुम तो कमज़ोर निकले फ्रैंकलिन, मैंने तुम्हें बहादुर समझा, लेकिन तुम तो बहुत ही ज़्यादा कमज़ोर निकले। <laughs> तुम तो बहुत ही कच्चे खिलाड़ी निकले। मुझे लगा था एक वक्त तो कि तुम मुझे मार दोगे, लेकिन तुम मुझे मार नहीं पाए, बल्कि मैंने ही तुम्हें पीट दिया। अच्छा ऐसा लगता है तुमको, तो ये ले। अब मैं अपने विकराल रूप में आ गया, मैंने अपने कपड़े खोल दिए हैं और मेरी पावर हमेशा मेरी ये रूपा की बिनियान में ही खुलती है। अब मैं तुम्हें ज़िंदा नहीं छोड़ूँगा। और बात रही है लॉर्ड की, तो उसे तो मैं संभाल ही लूँगा, कुछ ना कुछ तो मैं उसे बोल ही दूँगा और उसको विश्वास दिला दूँगा कि तुम्हारे साथ कुछ गलत हो गया था और जिसके चलते तुम मारे गए थे। ये कह दूँगा हेवन आर्मी के मेंबर्स ने मुझ पर हमला कर दिया, मैं वहाँ से भाग निकला और तुम मारे जा चुके हो। ये लो, ये तुम तो यार वाकई में मारे जा चुके हो, लेकिन इसके बारे में भी मुझे कुछ सोचना होगा यार। चलो इसको तो मैंने ख़त्म कर दिया है, लेकिन अब मुझे ये सोचना होगा कि आखिरकार मुझे कहना क्या है। अगर मैं जो है हेल लॉर्ड से ये कहूँगा कि इसे हेवन आर्मी ने मारा है तो शायद वो इस बात पर विश्वास कर ले, लेकिन फिर वो मुझसे ये भी तो सवाल करेगा, आखिरकार तुम कैसे बच गए, तुम्हें कैसे छोड़ दिया हेवन आर्मी ने। तो इस बात का जवाब तो मेरे पास रहेगा नहीं, क्योंकि मैंने तो उनसे फ़ाइट ही नहीं की थी। और ऐसा मैं बोलूँगा कि मैं भाग गया तो वो अपने हाथों से ही मुझे मार देगा। तो इसका कुछ सोचना पड़ेगा, एक काम करना चाहिए मुझे। मुझे लगता है मुझे कैसे भी करके इस सर्बियन डांसिंग लेडी को गायब कर देना चाहिए और फिर मैं उससे कह दूँगा कि बस एक सेकंड के लिए हेवन पोर्टल खुला था और सर्बियन डांसिंग लेडी उस हेवन पोर्टल के अंदर चली गई और उसके बाद उसकी कोई खबर नहीं, आखिरकार वो कहाँ पहुँच गई। हाँ, ये प्लान एकदम बेटर रहेगा। पहले मैं इसे कहीं दूर फेंका देता हूँ। ये लो यार, इसे तो मैंने फेंका दिया, लेकिन एक बार चेक भी कर लेता हूँ, यहाँ से कहीं वो दिखाई तो नहीं दे रही है। फ़िलहाल मुझे तो वो दिखाई देगी क्योंकि मैंने उसे फेंका है और मुझे पता है कि मैंने उसे किस दिशा में फेंका है। हाँ, तो इतनी दूर तक हेल लॉर्ड की नज़र कभी भी नहीं पहुँचेगी और उसको पता भी नहीं चलेगा आखिरकार यहाँ पर कुछ हुआ था भी क्या। वैसे यहाँ पर कोई खून के निशान तो नहीं है, वो भी देख लेता हूँ। तो यहाँ पर सारे के सारे खून के निशान भी मिट चुके हैं। तो अभी हेल लॉर्ड को मेरे ऊपर बिल्कुल भी शक नहीं होगा। तो अभी ये बात मुझे बतानी जानी पड़ेगी हेल लॉर्ड को, ताकि वो मेरी बातों पर विश्वास करे क्या पता वो यहाँ पर आए भी चेक करने के लिए, या हो सकता है कि वो मेरी बातों पर डायरेक्ट भी विश्वास कर सकता है, क्योंकि अब उसे मुझ पर धीरे धीरे भरोसा होने लग गया है, क्योंकि उसने मुझे डेविल बॉस बनाया है अपनी आर्मी का। और देखते हैं अभी क्या क्या और होना है इस सफ़र में, कितने झूठ और बोलने पड़ेंगे मुझे और कितने तगड़े तगड़े प्लान बनाने पड़ेंगे ताकि जो है हेल लॉर्ड मुझे अपना हेल गॉड बना दे। तो यार मैं तो पहुंच गया हूं अभी जो है हेल बेस के ऊपर, जो पुराना वाला हेल बेस है ये रहा।
हा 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 फ्रैंकलिन, क्या तुमने पता लगा लिया हेवन पोर्टल कितने बजे खुलता है और कितने सेकंड के लिए खुलता है? और सर्बियन डांसिंग लेडी कहाँ है? वो तुम्हारे साथ क्यों नहीं आई है? उस बारे में कुछ बताओ ना।
हेल लॉर्ड, एक बहुत ही बुरी खबर है। जैसे ही जो है हेवन पोर्टल खुला, सर्बियन डांसिंग लेडी उसके अंदर चली गई खींचती हुई। उसके बाद सर्बियन डांसिंग लेडी का क्या हुआ उसके बारे में कुछ पता नहीं है, और ये भी हम कैलकुलेट नहीं कर पाए हैं कि एग्जैक्ट टाइम क्या है हेवन पोर्टल खुलने का और वो कितने सेकंड के लिए खुलता है, क्योंकि ये सब इतनी जल्दी हुआ कि हमें कुछ समझ में ही नहीं आया और सर्बियन डांसिंग लेडी को उस हेवन पोर्टल ने अपने अंदर खींच लिया। अच्छा ऐसी बात है, तो अगली बार मैं जाऊंगा हेवन पोर्टल के पास और मैं भी देखूंगा उसमें कितनी शक्ति है। फिलहाल के लिए तुम आराम करो, तुम काफ़ी ज़्यादा थक चुके हो। मैं तुम्हें अपनी कुछ शक्तियाँ भी दूंगा, लेकिन पहले तुम आराम कर लो, क्योंकि तुम्हें आराम की काफ़ी सख्त ज़रूरत है। मुझे लगता है तुम काफ़ी ज़्यादा थके लग रहे हो मुझे। हाँ, मुझे आराम की काफ़ी ज़रूरत है। वैसे thank you. चलो यार, इसको तो मैंने कैसे न कैसे बेवकूफ़ बना लिया। खैर आज की वीडियो में बस इतना ही।